नमस्कार भारत के पहले मोबाइल न्यूस चानल मेट्टो टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका इस खास न्यूस बुलिटन में खबरों का सलसला शुरू करने से पहले एक नज़र डालते हैं आज की हेडलाइन्स पर लोग सभा में ज्यूस टी समिधान संशोधन बिल पर चर्चा जारी रधानवंत्री मोधी शाम को 6 बजे सदन में रखेंगे अपना पाप्ष वितमंत्री ने ज्यूस टी को बताया बड़ी उपलब दी इलाबाद के एक स्कूल में राश्ट्रगान पर पावंदी लगाने वाला मैनेजर गिरिफतार देश्डो का मामला दर्ज स्कूल को भी किया सीव रशासर ने कड़ी कारवाई के दिये संकेत जमुकश्मीर के कुपवाडा जिले में नियंतरन रेखा के पास आतंकियों से मुटभेर बियस एफ के दो जवान चोहिद एक आतंगवादी धे गूस पेट की खोशिश हुई नाकाम हिजबुल मुजाहिदिन के चीफ सेयद सलाउदिन को मिला करारा जवाब केंद्रमंत्री वेंग के नाइदू ने किया पलटवार कहा सलाउदिन को कश्मीर पर बोलने का हक किस ने दिया और पाकिस्तान के बलुचिस्तान के क्वेटा में एक सरकारी अस्पताल में धमाका तिर अपन लोगों की मौत कई गंभी रूप से घायल पाकिस्तान ने रौक को बताया जिनदार वित्तमंत्री अरुन ज्वेटली ने आज दोपहर में लोग सभा में ज्वेस्टी सम्विधान संशोधन बिल चर्चा के लिए पेश किया ज्वेटली ने इस बिल को राजसभा में पास कराने के लिए सभी पार्टियों का शुक्रियादा किया फित्तमंत्री ने कहा कि 2011 में लाएगा ज्वेस्टी बिल में राज्यों के घाटे की भरपाई का प्राधार नहीं था उन्होंने बताया निर्मान उत्पादन में लगे राज्यों को राजसभा घाटे की चिंता थी ज्वेस्टी काउंसल के स्वरूप पर भी विवाद था पूर्व बियस्पी ने दा स्वामी प्रसाद मौरिया आज अमिच शा की मौजूदेगी में भारती जनता पार्टी में शपत लेकर शामिल हो गए 22 जून को मायावती पर टिकट बेचने का आरूप लगाते हुई मौरिया ने बियस्पी से इस्तिफ़ा दे दिया था इस्तिफ़े के बाद मायावती ने मौरिया के आरूपों का जवाब देते उन्हें पार्टी से निश्कासित कर दिया था पिछले रेड महीने में UPBJP के प्रभारी ओम प्रकाश माथूर ने स्वामी प्रसाद मौरिया की दो बार BJP अध्यक्ष अमिच शा से मुलाकात कराई थी मौरिया बीजेपी में आए इसका पूरा ताना बना ओम माथूर ने बना है ओमाथुर अच्छे से जानते हैं कि यूपी बीजेपी के अध्यक्ष केश्व प्रसाद मौर्या बिल्कुल नहीं चाते थे कि स्वामी प्रसाद मौर्या बीजेपी में शामिल हो आतंकी संगटन हिजबुल मुजाहिदिन के चीफ सेयद सलाउदिन ने कहा कि कश्मीर के मुद्दे पर भारत पाकिस्तान में परमानू युद हो सकता है सलाओदिन ने भारत को ये धमकी काराची में जमात ए इसलामी नेताओं की कश्मीर मुद्धे पर हुई जॉइंट न्यूस कॉंट्रेंस के दौरान दी केंद्रमंत रिवेंग के नाइडू ने सलाओदिन की धमकी पर कहा वो है कौन और उसे कश्मीर पर बोलने का हक किस ने दिया उन्होंने कहा कि धमकी से कुछ नहीं होगा ऐसे लोग सिर्फ पब्लिसिटी के लिए इस तरह की बाते करते हैं हिजबुल चीफ ने कहा कि मैं भारत पाकिस्तान के भी चोथे युद की भविश्यवानी भी कर सकता हूँ क्योंकि कश्मीरी किसी भी स्थिती में समझोता करने के मूट में नहीं है जमु कश्मीर में ज़ारी तनाव को देखते हुए आज लगातार 31 दिन कई इलाकों में कर्फियू और प्रतिबंद जारी है जिसके कारण जन जीवन प्रभावित है पुलिस सूत्रों के मताबिक अनंतनाग, कुलगाम, शोपिया और पुलवामा में कर्फियू है जब कि श्वीनगर, सुपोर, बारामुला, हंदवाडा और कुपवाडा में प्रतिबंद चारी है यहाँ पिछले माँ भड की हिंसा के वाद से पहली बार जिला प्रशासन के कई वरिष्ट अधिकारियों ने कहा है कीवे मीडिया से बात करने के लिए अधिकरित नहीं है अलगाबादी और निश्वीनगर में सिविल सेकेट्रिय और अन्य प्रशासनिक कारलेक तक लोगों से सडक मार्क बाधित करने को कहा है श्रेक्षनिक संस्थान, कारुबारी प्रतिश्थान और सारवजनिक परिवहन भी पिछले एक माँ से अधिक समय से बंद है अलगाबादी नेताओं को एतियात के तौर पर हिरासत में रखा गया है जमुकश्मीर के कुपवाड़ा जिले में नियंतरन रेखा के पास आतंकियों और सीमा सुरक्षा बल के जवानों के बीच मुटभेर की खबर आई है बताया जा रहा है कि आज हुई इस मुटभेर में B.S.F. के दो जवान श्रहीद हो गए है जबकि एक आतंकी को भीमार गिराया गया है कुपवाड़ा के लिए अतिरिक्ट सुरक्षा बलो को रवाना कर दिया गया है हाला कि ये अब तक साफ नहीं हुआ है कि ये मुटभेर घूस पेट की कोशिश के दोरान हुई या फिर आतंकी इलाके में पहले ही से मौझूद थे जानकारी मिली है कि जमु कश्मीर के कुपवाड़ा जिले के माच्छिल सेक्टर में इंकाउंटर अब भी जारी है पाकिस्तानी कुवे एजनसी आईएस आई अंतराश्ट्रियस सीमा और लोसी के जरिये बड़े पैमाने पर घूस पेट कराने की कोशिश में है भारतिय सुरक्षा एजनसीों ने आतंकियों के घूस पेट करने की आठ जगाओं और आतंकियों के मूवमेंट का पता लगाया है लशकर कमांडर शहबाज उर्फ लतीफ अपने साथ साथ आतंकियों के ग्रुप में तंगधार सेक्टर में घूस पेट की कोशिश में है हिजबल मजाहिदन के आठ आतंकियों का ग्रुप उरी सेक्टर में घूस पेट की कोशिश में है जेश के पांच से छे आतंकियों का एक ग्रुप बिमला पोस्ट के नस्दीग घूस पेट करने की कुशिश में है सुरक्षा एजिंसियों ने इसके साथ हिलशकर जेश और हिजबुल के आतंकियों की बादशीत को इंटरसेप्ट किया है कश्मीर में बड़े आतंकी हमले की प्लानिंग का खुलासा इस इंटरसेप्ट बादशीत से हुआ है इसमें आतंकी कोड के जरिये बात करने सुनने गए है पाकिस्तान के बलुचुस्तान प्रांद के क्वेटा में एक सरकारी अस्पताल में धमाका हुआ है आज सभा हुए इस बम धमाके में अब तक 13 लोगों के मारे जाने की खबर है वही बलुचुस्तान के मुख्य मंतरी ने हमले के लिए भारत को जिम्यदा ठहराया है पाकिस्तान के जियो टीवी के अनुसार बलुचुस्तान के मुख्य मंतरी सनाउल्ला जहरी ने आज भारत पर आरोप लगाते हुए कहा कि क्वेटा हमले के पीछे भारतिया खूफय एजनसी रौका हाथ है शुरुवाती जानकारी के मताबिक एक आत्म घाटी हमला बताया जा रहा है क्वेटा में एक वरिष्ट वकील की हत्या के बाद हुए इस ब्लास्ट में घायल होने वाले अदिकतर वकील ही बताया जा रहे है घायलों की संख्या तीज बताया जा रही है अब तक किसी भी आतंग की संगठन ने इस हमले की जमेदारी नहीं ली है इलाबाद की एक स्कूल में राश्ट्रगान गाने पर पाबंदी लगाने वाले स्कूल पर प्रशासन ने कड़ी कारवाई की है पुलिस ने देश्डरो का मुकदमा दर्ज कर स्कूल प्रबंधक को गिरफतार कर लिया है इस से पहले स्कूल की प्रिंसिपल सहित आठ टीचर्स ने स्कूल में राश्ट्रगान गाने की पाबंदी लगा देने पर इस्तिफा दे दिया था इस्तिफा देने वाले टीचर्स का कहना है कि राश्ट्रगान गान सम्विधान की ओर से दिया गया मूल अधिकार है स्कूल प्रबंधन ने जब इसे गाने पर इतराज जताया तो उन सब को इस्तिफा देने पर मजबूर होना पड़ा प्रशासन ने जाज कराई तो पता चला कि ये स्कूल बिना मानिता के ही चल रहा है प्रशासन ने स्कूल को सील कर दिया है स्कूल प्रबंधन ने बताया कि राश्ट्रगान में भारत भाग्या विधाता के भारत शब्द से उन्हें एतराज है राष्ट्रगान से भारत शब्द नहीं हटाया जाएगा तो वे स्कूल में राष्ट्रगान गाने नहीं देंगे बीजेपी के लिए मुस्लिम समुदाएं के लोगों को अपने साथ जोड़ना हमेशा से टेड़ी खीर साबित हुआ है लेकिन अब बीजेपी की नाजर अलप संख्यक वोटो को लुभाने में लग गई है पार्टी नेता खुद को मुस्लिम और इसाई समुदाएं को अपने साथ जोड़ने की कवायत शुरू करने जा रहे है इसके लिए बीजेपी अलप संख्यक सम्मेलन आयोजित करने जा रही है जिसमें खासतोर पर मुस्लिम और इसाई समुदाएं के युवाओं के विचारों उनकी समस्या सरकार की नीतियों पर उनकी राय लेगी इन युवाओं के सामने आने वाली समस्या को कैसे दूर किया जाए इसी एजंडा पर वीजेपी काम करेगी यही नहीं वीजेपी इन युवाओं की राय भी लेगी इस सम्मेलन को वीजेपी अगस्त के अंतिम सप्ताब में आयोजित करेगी भारतिय रिजर्व बैंक के एक नए गवनर को लेकर ताजा अटकले सामने आई है शुकरवार को रिजर्व बैंक के पूर्व दीप्टी गवनर सुबीर गोकर्ण ने गवनर रगुराम राजन से मुलाकात की थी इसी हफ़ते गोकर्ण ने आर्थिक मामलों के सचीफ शक्ती कांत दास से भी मुलाकात की थी सूतरों के मताबिक केंद सरकार ने अब तक ये साफ नहीं किया है कि वे नए गवनर के नाम का एलान कप करेगी हालाकि ऐसी संभावना जोताई जा रही है कि इस अफ़ते के अंध तक नए गवनर के नाम की घोशना हो जाएगी पहले आरबी आई के गवनर के पद के लिए जिन लोगों के नाम की चर्चा थी उन्हें मुख्य आर्थिक सलाकार अर्विंद सुब्रमानियम, विश्व बैंक के पूर्व मुख्या अर्थिशास्त्री कोशिक बसू, नीती आयोग के उपाध्याक्ष अर्विंद पंगडिया और आरबी आई के पूर्व दीप्टी गवनर राकेश मोहन और भारतिय स्टेट बैंक के चेयर्मेन अरुंदती भटचारे का नाम शामिल था इस न्यूस बॉलिटन में फिलहाल अतना ही ताज़त अरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े रही मेटो टीवी से नमस्कार